दिल से चुनिए कोई भी एक फूल, उनके दिल में, दिमाग में क्या चल रहा है आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे, बहुत सारी सक्सेस हासिल कर रहे होंगे। हमारी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आप जो भी चाहते हैं वो सब कुछ आपको मिले, आपके सारे सपने पूरे हो जाएं, आपकी हर इच्छा पूरी हो जो भी आपके मन में है। आज आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं कि उनके दिल में, दिमाग में क्या चल रहा है आपके लिए, उनकी फीलिंग्स क्या हैं, वो क्या महसूस करते हैं, सब कुछ बताएंगे। आपके सामने दो तस्वीरें हैं, दो नंबर हैं, आपको जो ज़्यादा आकर्षित करे उसे आप चुन लीजिए और फिर अपनी रीडिंग देख लीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और बेल आइकन को भी बिल्कुल प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। I hope आप समझ गए होंगे। तो अपने मन को शांत करके अपनी आंखें बंद कीजिए और फिर गहरी लंबी सांस लीजिए और फिर एक ऑप्शन चुन लीजिए। अब हम स्टार्ट करते हैं। अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर वन को, फर्स्ट वाला फ्लावर आपने चुना है और आप जानना चाहते हैं आपके पर्सन के दिल में, दिमाग में क्या चलता है आपके लिए, तो बात करते हैं साइन और एलिमेंट की। बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है एरीज, लियो, सजिटेरियस मेष, धनु राशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि की एनर्जी भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि भी है और कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो भी है। तो सभी साइन और एलिमेंट बराबर है। यहाँ पर बात कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ की। तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की नौ तारीख, सत्ताईस तारीख, सात तारीख, पाँच तारीख, सोलह तारीख, पच्चीस तारीख, चौदह तारीख, तेईस तारीख, तीन तारीख और बारह तारीख, ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती हैं। अब बात कर लेते हैं बर्थ मंथ की। बर्थ मंथ हो सकता है जून, अप्रैल, जुलाई, फरवरी, सितंबर और नवंबर, ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। नेम के इनिशियल की बात कर ले तो नेम के इनिशियल में हो सकता है K, S, G, O, M, P, Y और ई, ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। अब हम कंडीशन की बात करें तो कंडीशन कुछ इस तरह से है कि हालात और परिस्थितियां दोनों ही बहुत ज़्यादा बिगड़े हुए हैं। आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक कर दिया है, आपको छोड़कर चले गए हैं, सेपरेशन की कंडीशन है। बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि उनके जो पर्सन हैं वो इस बात से नाराज़ हो गए कि आपने उनको प्रेशर किया कि वो कोई कमिटमेंट करें, शादी करें। अब इस रिश्ते में अगर रहना है तो कोई ना कोई एक फ़ैसला उनको लेना होगा। इस तरह से जब उनके सामने ये बात रखी गई तो उन्होंने ये सोचा कि आप उनको कंट्रोल कर रहे हैं, आप अपनी मन मर्ज़ी उन पर थोप रहे हैं, आपके मन में ऐसा है कि शादी करना है और अभी वो इसके लिए तैयार नहीं है। इस वजह से इस बात को उन्होंने इतना बढ़ाया कि बस वहीं आपको ब्लॉक कर दिया, आपको छोड़कर चले गए और उसके बाद से आपसे बात ही नहीं की है। बहुत सारे लोगों के लिए यही एनर्जी निकल कर आ रही है। तो आपके जो पर्सन थे कहीं ना कहीं इस रिश्ते को तो बना के रखना चाहते थे, लेकिन कोई कमिटमेंट नहीं करना चाह रहे थे। उन्होंने ये सोचा था कि जब तक सब कुछ इजी है, सब कुछ आसानी से चल रहा है, चलने देते हैं, जब मुश्किल आएगी, जब समय आएगा तब देखेंगे। इस तरह से टालते रहे शादी की बात को, किसी भी कमिटमेंट की बात को वो हमेशा टालते रहे। जब भी आपने उनसे कहा कि अब हमें कुछ फ़ैसला लेना चाहिए अपनी लाइफ के लिए, तो उन्होंने इसी तरह से आपको टाला। और फिर जब आपने बहुत ज़्यादा ज़िद की तो बहुत सारे बहाने उनके सामने आ गए कि फैमिली नहीं मानेगी, फैमिली इशू बहुत स्ट्रॉन्ग है और उनकी फैमिली किसी भी तरह से नहीं मान सकती इस रिश्ते के लिए, हो सकता है इंटरकास्ट इशू है, या तो फिर ये पहले से ही मैरिड थे, कमिटेड थे, लेकिन इन्होंने तब बताया नहीं। रिश्ते की शुरुआत में इन्होंने नहीं बताई ये बातें। कहीं ना कहीं इनके दिल में चोर था, इनके मन में ये बात थी, ये धोखा दे रहे थे आपको और आपको ही अभी गलत ठहरा दिया कि आप पीछे पड़ गए हैं इस रिश्ते में, आप कमिटमेंट चाहते हैं, इतनी जल्दी कुछ भी होना आसान नहीं है। ये दिखाया आपको कि आप इन्हें मजबूर कर रहे हैं, इसलिए ये आपसे दूर हो रहे हैं। इनकी इच्छा नहीं है आपसे दूर होने की, लेकिन आप जो दिन रात लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, आप जो दिन रात इनके पीछे पड़ गए हैं कि कमिटमेंट होना चाहिए, शादी होना चाहिए, कुछ ना कुछ इस रिश्ते में हमें पॉजिटिव करना चाहिए, तो आपकी ये बातें अब उनके ऊपर से गुजरने लगीं। अब वो ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। हमेशा आपके जो पर्सन हैं अपनी मनमर्जी चलाते हैं, इनको इस तरह से अपनी आज़ादी खोना बिल्कुल पसंद नहीं है, ये चाहते ही नहीं है। जो भी चीज़ें अभी तक कर रहे थे आपके साथ, उन्होंने जो रिश्ते बनाए वो अपनी फैमिली से छुपा कर रखे थे। अगर ज़रा सी भी प्रॉब्लम होने लग जाती तो फिर ये भागते हैं, ये सिचुएशन को फेस करने वालों में से नहीं है। और जब हिम्मत नहीं थी तो फिर रिश्ता बनाया ही क्यों?
तब इनको ये नहीं लगा कि क्यों किसी को धोखा दे रहे हैं, क्यों अपने टाइम पास के लिए, अपने एंटरटेनमेंट के लिए किसी और की लाइफ को ख़राब कर रहे हैं। इनके मन में तब ऐसी कोई भी बात नहीं आई। तब इन्हें बड़ा अच्छा लगा आपके साथ स्टार्टिंग में, आपसे बहुत दोस्ती कर ली, आपसे रिश्ते बनाने लगे, आपसे बहुत प्यार के वादे करने लगे। लेकिन धीरे धीरे जब समय बीता, जब आपने इनसे शादी की बात की, तो फिर ये वहीं से आपसे दूरियाँ बनाना शुरू कर दी, आपसे लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। कहीं ना कहीं आप बहुत मासूम हैं, आप इनकी चालबाजियाँ, आप जैसे इनकी किसी भी बात को समझ नहीं पाए थे। आपके मन में बस यही आया था कि हो सकता है कि कोई मजबूरी हो जो थोड़े दिनों में शायद ये शॉर्ट आउट करेंगे, शायद इस प्रॉब्लम को ये सॉल्व करेंगे। तो आपके जो पर्सन थे शुरुआत से ही यही प्लानिंग के साथ आए थे कि जब तक अच्छा चलेगा सब कुछ इस रिश्ते में तब तक ये रिश्ता बना कर रखेंगे और जब प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएंगे तब छोड़ देंगे, किसी और के साथ फिर एंजॉय करेंगे। तो अभी हम देखते हैं ये बहुत आसान होता है लोगों के लिए जो बहुत ही प्रैक्टिकल हो गए हैं, जो दिल से नहीं दिमाग से सोचते हैं, उनके लिए ये चीज़ें बहुत आसान होती हैं। ये नहीं कोई और सही, इस तरह से वो बहुत सारे ऑप्शन रखते हैं अपनी लाइफ में। और जब आप इनकी ज़िंदगी में हैं या थे तब भी इनके पास दूसरे कई सारे ऑप्शन हुआ करते थे। भले ही ये आपको नहीं बताते हों, लेकिन इनके बहुत सारे दूसरे ऑप्शन हमेशा रहते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं थे इस रिश्ते को लेकर, ना तो पहले थे और ना अभी हैं। इनके दिल में, दिमाग में बस यही चलता है कि अगर आप शादी की ज़िद करेंगे, अगर आप किसी कमिटमेंट की ज़िद करेंगे तो फिर ये आपसे रिश्ता तोड़ देंगे और फिर कभी पलटकर आपके साइड आए ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये सीरियस ही नहीं थे कभी। आप आंख बंद करके जैसे इन पर भरोसा कर चुके हैं, आपने इनको बहुत बहुत सारी कमिटमेंट, आपने अपनी तरफ से इनसे वादे किए हैं, आप इन्हें हमेशा उतना ही अनकंडीशनल लव देते रहे और बदले में कभी कोई डिमांड नहीं की, क्योंकि आप बहुत मासूम हैं, आप इनकी सच्चाई जानते ही नहीं थे। आपको ये लगा कि जिस तरह से आपका दिल मासूम है, आपके दिल में सच्चाई है, तो इनकी भी आप यही सोच रहे थे कि ये भी बहुत सच्चे इंसान हैं, ये जो बोलते हैं वो हर बात सच है।
तो धीरे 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 चीज़ें ख़राब होती गई क्योंकि आपने इन पर विश्वास किया और ये अपना मतलब निकालने के बाद अब जब मजबूरी इन्हें नज़र आई कि अब यहाँ दाल और नहीं गलने वाली है तो फिर ये इस रिश्ते से मूव ऑन कर गए। अगर ये मैरिड हैं, अगर इनकी फैमिली है तो ये अपनी फैमिली के साथ अभी खुश हैं, और अगर ये अनमैरिड हैं तो ये दूसरे ऑप्शन तलाशते हैं और फिर किसी के साथ एंजॉय करते हैं थोड़े समय तक जब तक इनका मन करे। इस तरह से ये धोखा ही देते हैं इंसान को। तो आपको अपना इंट्यूशन स्ट्रॉन्ग करना चाहिए था, आपको चीज़ें समझना चाहिए थी। किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा करने की बजाय थोड़ा सा आपको सोचना चाहिए था कि इंसान किस तरह का है। अभी इनके दिलो दिमाग में कुछ भी नहीं चल रहा है आपके लिए, क्योंकि ये दिल से आपसे नहीं जुड़े थे। I hope आप समझ गए होंगे। तो आप अपने इनर वर्क कीजिए, आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट करें, आप मेडिटेशन करें, खुद को स्ट्रॉन्ग करें, अपने कैरियर के लिए फोकस करें, क्योंकि आपकी लाइफ में भी कोई कमी नहीं है लोगों की, कोई भी आपको मिलेगा, लेकिन उससे भी पहले आपको खुद को स्ट्रॉन्ग करना होगा। I hope आप समझ गए हैं। समझ गए हैं तो बहुत अच्छी बात है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके शेयर करें। साथ ही कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड सेंड करें गॉड के लिए, एंजल के लिए और यूनिवर्स के लिए, जिसे भी आप मानते हैं उनके लिए। Thanks to God लिखें ताकि आपको उनकी ब्लेसिंग मिलती रहे। और जो टॉक्सिक रिलेशन था वो आपसे दूर हो गया, जो निगेटिविटी थी वो आपकी लाइफ से अब दूर हो गई है, तो अब आप पॉजिटिव रहें, खुश रहें और खुशियाँ बांटते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए। ऑप्शन नंबर टू, अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर टू और आप जानना चाहते हैं कि आपकी जो पर्सन है उनके दिल में, दिमाग में क्या चल रहा है आपके लिए, क्या महसूस कर रहे हैं, क्या उनकी फीलिंग्स हैं, सब कुछ बताएंगे। बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइन है, वो है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, धनु राशि और जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि की एनर्जी भी है यहाँ पर। बात कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ की, तो आपके पर्सन की या आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की सत्रह तारीख, छः तारीख, अट्ठाईस तारीख, दस तारीख, आठ तारीख, दो तारीख, तेरह तारीख, चौबीस तारीख, बाईस तारीख, चार तारीख और छः तारीख। ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती हैं आपकी या आपके पर्सन की। बात कर लेते हैं बर्थ मंथ की, तो बर्थ मंथ हो सकता है मार्च, मई, अक्टूबर, अगस्त, दिसंबर और जून, ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। नेम के इनिशियल की बात करें तो आपका या आपके पर्सन के नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है R, P, H, D, N, B, J, S, X और जेड। ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। कंडीशन की बात करें तो कंडीशन कुछ इस तरह से है कि अभी आपके पर्सन कहीं बाहर गए हुए हैं, अभी आपके आसपास नहीं है, अभी आप दोनों के बीच लॉन्ग डिस्टेंस है। बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आप लोग जैसे सोशल मीडिया पर मिले हैं, आपकी दोस्ती हुई है सोशल मीडिया पर, जैसे शादी डॉट कॉम, एफ बी पर, इंस्टा पर, कहीं ना कहीं आप मिले हैं और आपकी दोस्ती बहुत गहरी हो गई। आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं, बहुत अट्रैक्शन फील करते हैं और आप ख़ास तौर से आप उनके साथ एक सोलमेट कनेक्शन फील करते हैं। आपको ऐसा लगता है कि ये रिश्ता नया नहीं है, आपको ऐसा लगता है कि आपका उनसे पिछले जन्म का कोई रिश्ता है, आपकी जान पहचान अभी की नहीं पिछले जन्म की है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी लगती हैं जैसे कि इतने सारे लोग मिलते हैं सोशल मीडिया पर, पर हर किसी से इतनी दोस्ती तो होती नहीं, कोई इतना करीब नहीं आ सकता है, पर इनके साथ आपको एक अलग ही स्ट्रॉन्ग रिलेशन फील होता है, एक कनेक्शन फील होता है। हो सकता है कि आप लोग सोशल मीडिया पर मिले हैं पर एक आध बार सामने से भी मिल चुके हैं कई लोगों के लिए, और कई लोग ऐसे हैं कि जो पहले फ्रेंडशिप थी और बाद में आपके जो पर्सन है वो बाहर चले गए या आप बाहर चले गए और फिर आप दोनों की बात होते होते फ़ोन पर, और अब आप दोनों का जो रिश्ता है वो प्यार में बदल गया है। तो दोस्ती से प्यार हुआ है, यहाँ पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। और क्या होता है कि जब किसी से दोस्ती हो तो बहुत सारी चीज़ें शेयर करते हैं, बहुत अंडरस्टैंडिंग होती है, इसीलिए आपके इस रिश्ते में इतनी अंडरस्टैंडिंग है, इतना अच्छी बॉन्डिंग है जो बहुत कम देखने को मिलती है। एक के दिल में जो बात आती है वो दूसरे को पता चल जाती है। तो इतना स्ट्रॉन्ग रिलेशन है, इतना करीब है वो दिल के आपके, और आप भी उनके दिल के बहुत करीब हैं। आप दोनों ही एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हैं, तो यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत कम होती है। लड़ाई झगड़े सभी रिश्ते में होते हैं, तो यहाँ पर भी होते हैं, लेकिन वैसे नहीं होते कि जो बहुत दिनों तक चलते रहें। यहाँ आप दोनों की जो बॉन्डिंग है वो इतनी स्ट्रॉन्ग है, इतनी स्ट्रॉन्ग है कि आप दोनों एक दूसरे की दिल की हर बात जान लेते हैं। अगर किसी को एक प्रॉब्लम है तो दूसरे को पता चल जाता है। जैसे वो सुना होगा ना आपने, चोट तुझे लगे तो दर्द मुझे होता है, बिल्कुल वैसा ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं आपके पर्सन आपके साथ। उन्हें ऐसा लगता है कि आपको बिना कहे ही कैसे उनके दिल की बात समझ में आ जाती है। उन्हें ज़रा सी तकलीफ़ होती है, आपका फ़ोन आ जाता है, ये कैसे होता है? तो इंट्यूशन बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया है आपका भी इस रिश्ते में। जैसे कि बिना बात करे भी आप दोनों एक दूसरे तक अपने मैसेज पहुंचा देते हैं। भले ही वो लॉन्ग डिस्टेंस है, अभी आप दोनों के बीच में, आप दोनों एक दूसरे के साथ नहीं हैं, लेकिन दिल के बहुत करीब हैं। आप का जो नेचर है वो कुछ इस तरह से है कि आप बहुत केयरिंग हैं। आप उनको किसी भी प्रॉब्लम में नहीं देख सकते। अगर आपको एहसास हो जाए कि उन्हें कोई प्रॉब्लम है या उनकी तबीयत ख़राब है या उन्हें कुछ भी है, तो आप बहुत बहुत केयरिंग हैं। फिर आप उनका पूरा ख्याल रखते हैं, भले ही आप उनके आसपास नहीं हैं, फिर भी आप फ़ोन पर बात करके आप मेडिसिन का पूछेंगे, आपने खाना खाया नहीं खाया, ये सब आप पूछते हैं। तो एक बहुत मदरली नेचर है आपका, बहुत केयरिंग है। तो आपकी ये सारी चीज़ें वो बहुत मिस करते हैं और इवन जब वो दूसरों से भी कंपेयर करते हैं आपको, तो यही पाते हैं कि कोई भी आपके जैसा हो नहीं सकता। आप जो उनकी ज़िंदगी में हैं तो उनकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। हर पल वो उस घड़ी का इंतज़ार करते हैं जब आप उनके साथ होंगे। उनको ऐसा लगता है कि अगर वो कहीं बाहर पढ़ाई करने गए हैं या आप कहीं बाहर गए हैं या आप दोनों कहीं दूर दूर रहते हैं, तो उन्हें इंतज़ार है उस पल का कि जब आप उनके ज़िंदगी में आएंगे, जब आप एक साथ होंगे। तो वो इस चीज़ को बहुत मिस करते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशन फील करते हैं आपके साथ। उन्हें ऐसा लगता है कि लाइफ में जल्दी से जल्दी सक्सेस हासिल करें और उस मुकाम तक पहुंच जाएं ताकि वो आपको कमिटमेंट करें, आपसे शादी के वादे करें या फिर आपसे शादी ही करें। बहुत जल्दी है उनको शादी की, लेकिन वो बहुत प्रैक्टिकल इंसान भी हैं, बहुत सुलझे हुए हैं। वो ये जानते हैं कि लाइफ में बिना पैसे के कुछ नहीं होता। जब तक वो अपने पैरों पर खड़े नहीं हो जाएंगे, अपनी लाइफ में स्टेबल नहीं हो जाएंगे, तब तक वो आपके पास नहीं आएंगे। उन्होंने ये खुद से भी वादा किया है। उनको ऐसा लगता है कि एक बार अपने कैरियर में स्टेबल होना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही किसी और रिश्ते के लिए कुछ भी इंसान सोच सकता है। तो अभी जैसे ये अपने पेरेंट्स पर डिपेंड हैं, अपने फैसले अभी नहीं ले सकते हैं। तो ये बहुत सीरियस रहते हैं। एक बात आपको ये भी बता देते हैं कि ये अपने कैरियर को लेकर भी बहुत सीरियस हैं। अपनी फैमिली से इनको बहुत प्यार है, लेकिन आपको हर पल याद करते हैं। हर वक्त आपकी ही यादें उनके दिमाग में चलती रहती हैं। कभी भी किसी और का ख्याल उनके दिल में नहीं आता है तो आपके पर्सन जो हैं बहुत लॉयल है इस रिलेशन को लेकर। उनके मन में कभी कुछ ऐसा नहीं आता है कि आपको छोड़कर वो कुछ और सोचे। I hope आप समझ गए होंगे कि आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं। और आप भी अब पॉजिटिव हो जाएं क्योंकि आपके पर्सन बहुत पॉजिटिव हैं आपको लेकर। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी, जय श्री कृष्ण।